सो हाई दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग मुझे उमीद है आप लोग बहुत सही होंगे और जामिया ने कुछ मास्टर्स के बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर्सेज के रिजल्स जारी कर दिये हैं तो आईए उसके बारे में हम लोग बात करते हैं कि किस-किस courses के results जामिया ने आज release किये हैं और दूसरी बात ये कि जामिया ने एक बहुत ही important notification जारी की है जो कि 2019 और 2020 में pass out students है जामिया मिलिया इस्लामिया इन्वस्टी के उनके लिए है तो छोड़ी सी information है इस पर बात करके हम लोग चलेंगे entrance के results पर कि किस-किस courses के results आए हैं तो सबसे पहले हम लोग notice के बारे में बात करते हैं तो ये जो notice है वो जामिया मिलिया इस्लामिया से 2019 और 2020 में pass out students के convocation को लिकर है convocation का क्या मतलब है? convocation का मतलब वही है जो हम फिल्मों में देखते हैं कि degree मिलने के बाद दलके वो टोपिया उगाते हैं तो वहीं वाला काम पिछले दो बार से जामिया नहीं कर पा रहे थी क्योंकि कोरोना का दौर था 2019 और 2020 में convocation यानि कि दिक्छान समारों नहीं हो पाया था तो इसलिए 2019 और 2020 के students के लिए इस बार convocation रखा गया है तो इसी को लेकर कुछ important dates आया है कि ये convocation है कब होगा इसकी registration कैसे करनी है और registration करने की start तिथी क्या है और अंतिन तिथी क्या है तो आईए बात करते हैं इस पर कि ये जो convocation है 2019 और 2020 के pass out students के लिए और वो होगा 23 जुलाई 2023 को और यहाँ पे opening online registration पोर्टल जो है जो इसके लिए registration पोर्टल है वो खुलेगा 5 जुलाई 2023 को और जो ये close हो जाएगा 12 जुलाई 2023 को तो जो भी 2019 और 2020 में pass out students है वो लोग registration कर रहे हैं description में मैं link दे दे रहा हूँ तो date याद रखिया 5 जुलाई से लेकर 12 जुलाई तक इसका date है और convocation की date 23 जुलाई है ठीक है तो अब चलिए अपने result के बारे में चलते हैं कि भी website की link मैंने description में दिये है आप लोग वहाँ से जाके download कर सकते हैं तो पहले नंबर पर आता है BFA Applied Arts अनके Bachelor of Fine Arts का ये course है तो BFA Applied Arts, BFA Painting, BFA Sculpture, BFA Art Education, Bachelor of Library Sciences, MA Economics, MA Political Science, MA Public Administration, MA Sociology, MA Mass Communication, MA Convergent Journalism, MA Development Communication, MA Visual Effect, Diploma in Engineering, Advanced Diploma in Counseling Psychology, PG Diploma in Still Photography और PG Diploma in Acting तो ये courses के नाम है जिनके results आए हैं तो आप लोग जाईए चेक कीजिए और congratulations जो भी इस exam में select हुए है Thank you so much है वीडियो देखने के लिए मिलता हूँ ऐसे किसी informational वीडियो में तब तक के लिए बाबाए